Hi everyone, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Clydknits. जैसा कि मैंने अपनी knitting टूल ओपनिंग की वीडियो में आपको बताया था कि मैं किट्स बना रही हूँ और मैं किट्स बनाते वक्त आपको दिखाऊंगी कि मैं किस किट में क्या क्या चीज़ें डाल रही हूँ। तो ये यहाँ पे हमारे पाउचेस हैं। अभी मैं किट्स बनाना शुरू करूँगी और आपके दिमाग में कोई भी सवाल आए इससे रिलेटेड, प्राइसिंग के हवाले से या कोई भी चीज़, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और इंस्टाग्राम CLYDKNITS पे मुझे मैसेज कर सकते हैं किसी भी हेल्प के लिए। एंड वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोस रिसीव हो जाया करें। और बेल आइकन दबाते वक्त आपने ये ख्याल रखना है कि नोटिफिकेशंस ऑन हो, ऑल नोटिफिकेशंस, उससे आपको सारी मेरे लाइव वीडियोस रिसीव हो जाया करेंगी। अभी हम शुरू करते हैं किट्स बनाना। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे आ गया हमारा प्यारा सा knitting पाउच। knitting पाउच मतलब ये देखिए इस पे लिखा knitting है और ये पाउच है, इस पे आप बिगनर्स जो है अपनी सारी बेसिक चीज़ें रख सकते हैं संभाल के। और ज़रूरी नहीं कि आप यही लें, आप बना भी सकते हैं, बुनाई से बना सकते हैं, इसी लेंथ का उस पर लिख भी सकते हैं knitting. अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको ये पाउच बनाना भी सिखा दूंगी और उस पर knitting कैसे लिखते हैं वो भी बता दूंगी, ताकि आप प्यारा सा एक पाउच बना सकें अपने knitting tools के लिए। उसके लिए कमेंट कीजिएगा नीचे। वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि इसमें क्या क्या चीज़ें डलेंगी। पहले हम चीज़ें अलग कर लेते हैं कि एक एक पाउच में बिगनर के लिए क्या क्या चीज़ आएगी। बिगनर्स के लिए देखें, एक तो हमारी आ गई knitting नीडल्स, जो कि सिंगल पॉइंटेड knitting नीडल्स हैं। मैं आपको सारी चीज़ें खोल के भी दिखाऊंगी कि क्या किस तरह से हैं। ये हैवी नीडल्स हैं, प्लास्टिक की नहीं हैं, क्योंकि प्लास्टिक की मैंने नहीं रखनी थी किट्स में, प्लास्टिक की टूट जाती हैं, पायदार नहीं होती हैं। फाइव एम एम की मैंने निडल रखी है इसमें और ये एल्यूमिनियम की है लेकिन हार्ड वाला, प्लास्टिक की नहीं है। ये हमारा हो गया एक कलर और दूसरा इसमें है, wow I love this, both colour same, number same ही है, हेवी, बहुत अच्छी निडल्स, अच्छी क्वालिटी की हैं। ठीक है, एक knitting नीडल्स हो गई, ये कलर ले लेते हैं फिलहाल। एक straight needles हो गई आपकी किट में अगर आप बिगिनर हैं तो। उसके बाद स्टिच मार्कर, स्टिच होल्डर भी एक होना चाहिए आपके पास। वैसे तो मेरे पास बहुत सारे हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो एक तो ज़रूर होना चाहिए। बाकी मैंने टिप्स आपको सिखाई हैं कि अगर आपके पास स्टिच होल्डर ना हो तो आप क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। बहरहाल स्टिच होल्डर होना चाहिए अगर आप ले सकते हैं तो ये बहुत ही आसान होता है कि भाई आप एक चीज़ बना रहे हैं और वो आधे में आपको रोक के निडल चाहिए किसी काम के लिए, तो इस पे होल्ड करें, डालें अपने फंदे और साइड पे रखें और ये निडल इस्तेमाल कर लें। ये स्टिच होल्डर है हमारा।
स्टिच होल्डर के अलावा सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे पास, ये देखिए dpns. dpns बहुत जगहों पे इस्तेमाल होती है, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये नेक बनाने के लिए, या छोटा कोई प्रोजेक्ट है तो आप सिर्फ दो निडल्स ही यूज़ करके इस पे बना लें, लंबी सिलाइयाँ लेने की ज़रूरत नहीं है। And a lot of things, मैंने इस पे सॉक्स बनाना भी सीख सकते हैं, इस पे आप, मैंने सॉक्स बनाना सिखाए हुए हैं इस पे dpns पे, नेक बनाएं, बाजू बनाएं, मतलब कोई भी चीज़ गोल में आप इस पे बना सकते हैं। टोपी बनाएं, टोपी बनाते हैं जब डेफिनेटली सर्कुलर निडल पे भी बनाने के बाद जब हम शेप दे रहे होते हैं तो हमें dpns की ज़रूरत होती है, डबल पॉइंटेड निडल्स, ठीक है। इनका फ़ायदा ये है कि है तो डबल पॉइंटेड, लेकिन आप जो है सिंगल पॉइंट वाला काम भी इसमें से ले सकते हैं कि अगर छोटा प्रोजेक्ट है तो इस्तेमाल कर लें। उसके अलावा यहाँ पे दी जी ये देखें टेपेस्ट्री निडल। टेपेस्ट्री निडल हर प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप ना भी सिएं तो आपको वेविंग के काम आती है। ये देखिए अच्छी क्वालिटी की टेपेस्ट्री निडल्स हैं और इसमें होल बहुत बड़ा होता है जो टेपेस्ट्री निडल होती है। वूल निडल भी आप इसे कह सकते हैं, टेपेस्ट्री निडल स्वेटर सीने वाली सुई भी कह सकते हैं आप इसको। और ये रज़ाई सीने वाली सुई नहीं है, आप इसकी पिन देखें, टिप देखें, ये हार्ड नहीं होती है, मतलब वैसे हार्ड नहीं होती है कि अगर मैं इधर दूसरी वाली पिंच करती तो खून निकल आता, सही। ये टेपेस्ट्री निडल हो गई, ये भी हम डालेंगे, एक किट में दो जाएंगे, लेकिन मैं अभी इसमें से निकाल नहीं सकती, मैं किसी पेपर में इसको जो है वो स्टिक करूंगी, फिर निकाल के इधर साइड पे करूंगी। ओके, दूसरी चीज़ जो हमारी भाई stitch stitch markers, stitch markers हमें चाहिए होते हैं because ज़रूरी होते हैं। कोई ऐसी चीज़ बना रहे, टॉप डाउन स्वेटर बना रहे हो, कोई ऐसी चीज़ बना रहे हो जिस पे मार्क करना ज़रूरी है, निशानी लगाना, टोपी को शेप दे रहे हो, तो स्टिच मार्कर जो हैं वो बहुत ज़रूरी है। और मैंने देखी बहुत प्यारे से राउंड वाले स्टिच मार्कर मंगाए हैं ताकि बीच में खुले और गिरे ना बच्चों से, या अगर बच्चे नहीं भी हैं और अगर आप बिगनर हैं तो आप इस तरह लें, क्योंकि ये राउंड में होते हैं और इनके गिरने के ज़्यादा चांसेस नहीं होते हैं। बट ये होगा कि आप पहले से मार्क मार्क करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा जब आप सिलाई बुन रहे हो, आप बीच में नहीं डाल सकते, वो खुले हुए डाल सकते हैं। बहरहाल ये अच्छे हैं, अगर आप बिगनर हैं तो आप ये ले सकते हैं। स्टिच मार्क, स्टिच होल्डर हो गया, स्टिच मार्कर हो गए, dpns हो गई, डबल पॉइंटेड नीडल्स हमारी अच्छी पैकिंग में है। ओके, उसके अलावा हमारे जी केबल निडल्स आ गई हैं। केबल निडल्स आपको बताया, बिगनर्स को शायद नहीं पता होगा, केबल निडल्स मैंने बताया है सेपरेटली एक वीडियो में। ये केबल बनाने के, केबल जो डिज़ाइन होती है ना, केबल स्टिच पैटर्न, उसको बुनने के काम आता है, क्योंकि आप हैंडल नहीं कर सकते बहुत सारे फंदे ना, तो आपको केबल निडल की ज़रूरत पड़ती है बुनने के लिए। तो केबल निडल भी आपके पास होनी चाहिए, जो कि मैंने मंगाई है, मैं किट में डालूंगी। एक किट में मेरे ख्याल में एक ही जाएगी, I think so. और उसके अलावा बेसिक चीज़ में आ जाती है हमारी कैंची। कैंची मैंने अच्छी वाली शार्प कैंची मंगाई है एक किट में डालने के लिए, बिगनर के लिए। बिगनर किट्स आपको लेनी हो ना, अगर आप पाकिस्तान में हैं, बिगनर्स किट आपको लेनी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हैं। कैंची हो गई। कैंची के अलावा भाई इंच टिप के अलावा तो हमारा काम होता ही नहीं, क्योंकि आपको पता है मैं अपनी सारी वीडियोस जो आपको बनाना सिखाती हूँ उसमें नाप तो मैं ज़रूर बताती हूँ, और ये चौड़ी वाली और अच्छी क्वालिटी वाली इंच टेप है, ज़बरदस्त। एंड अगर tools हो गए, हाँ सर्कुलर निडल भी होनी चाहिए आपके पास, लेकिन सर्कुलर निडल वेंडर के पास अवेलेबल नहीं थी, वो जब आएगी तो हम किट्स में डालेंगे एंड मैं मंगाऊंगी। एंड अदर देन that, उसके अलावा हमें वूल चाहिए। वूल एक एक किट में देखें, फॉर एग्जांपल हम एक किट बना रहे हैं, इसमें इस किट में हमने knitting किट में एक knitting नीडल्स डाली, एक कैंची हो गई हमारी, एक dpns हो गई। ये देखिए सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। अगर आप पाउच बनाना सीखना चाह रहे हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा। हमारे यहाँ पे ये भाई इंच टेप आ गई आपकी, ये आपका स्टिच मार्कर आ गया है, और ये तो मैं इसका पता है क्या करूँगी, ये मतलब पूरा पूरा पाउच इसमें नहीं जाएगा, तो मैंने क्या करना है, मैं इसको खोलूँगी और एक या दो जो है वो आ, केबल निडल डालूंगी इसमें, और एक दो टेपेस्ट्री निडल्स जाएंगी इसमें। ये देखें एक टेपेस्ट्री निडल, ये बिगनर्स के लिए होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं है, एक एक भी आपके पास होना चाहिए। और चार चार स्टिच मार्कर मैंने डालने हैं इसमें। आपके पास और कोई छोटा सा पाउच हो तो उसमें भी डाल सकते हैं। फोर फोर मैंने स्टिच मार्कर्स डालने हैं इसमें। तो ये हमारी एक किट जो है ये देखिए तैयार हो गई है। अब इसको जो है वो मैं इसमें अंदर डाल दूंगी। सारी चीज़ें हो गई जो हमने tools मंगाए थे, और tools के अलावा जो है वूल वूल इस पे अंदर नहीं जाएगी, वो हमने अलग ही रखनी है। लेकिन tools देखें इसमें आ गए, और अभी भी अच्छा खासा इसमें जो है वो स्पेस है, जगह है, तो आपकी जो एक्स्ट्रा knitting tools हैं वो भी इसमें आ सकते हैं बहुत आसानी से। एंड इसको आप यहाँ से बंद कर दें। अगर आपने बनाना सीखनी हो तो मुझे बताइएगा, मैं आपको इसी तरीके से अच्छी किट पाउचेस जो है वो बनाना सिखाऊंगी।
एंड हर किट में यहाँ पे मैंने छः जो है वो knitting के बॉल्स डाले, वूल बॉल्स डाले, knitting के वूल बॉल डाले, ऊन डाली है। तो ये हमारी एक किट हो गई और ये हमारे छः बॉल हो गए, छः डिफरेंट कलर्स। इससे डोनट भी बन सकता है इन कलर्स में से, आ, इसमें बैग्स भी बन सकते हैं, इसमें बहुत सारी स्टफ टॉयज भी बन सकते हैं, स्कार्फ भी बन सकता है, बहुत सारी चीज़ें इन, इन कलर्स को मिक्स करके बन सकती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, लाइक ज़रूर करें, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे शेयर करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। Thank you so much for watching my video. कोई सवाल हो नीचे पूछ सकते हैं एंड किसी को ख़रीदनी हो तो इंस्टाग्राम CLYDKNITS पे मुझे मैसेज करें। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।